Hello everyone, welcome to Lakshya online classes. आज मैं बात करूंगी एक ऐसे एग्ज़ाम की जो इस समय पे बहुत ही ज़्यादा ट्रेंडिंग में चल रहा है, चाहे वो सोशल मीडिया हो, चाहे फेसबुक में आप देख लीजिए और व्हाट्सएप में कई लोग शेयर कर रहे हैं इसके बारे में। तो उसके लिए आज मैं कुछ आपको बताना चाहूँगी। MPPSC PRELIMS एग्ज़ाम हुआ था 18 फरवरी 2018 को। इसके एग्ज़ाम के बाद 22 फरवरी 2018 को एमपीपीएससी मतलब आयोग द्वारा अपनी फाइनल आंसर की जारी की गई। उस फाइनल आंसर की में कई सारी त्रुटियाँ देखी गईं, लगभग 15 क्वेश्चन उसमें गलत थे। उन त्रुटियों के खिलाफ कई जगह प्रदर्शन हुए, बहुत से छात्रों ने विरोध किया और इसके चलते आयोग ने अपनी एक रिवाइज्ड आंसर की फिर से जारी की। उस रिवाइज्ड आंसर की में आयोग ने पाँच क्वेश्चंस डिलीट कर दिए। अब वे पाँच क्वेश्चंस ऐसे हैं, उनमें से कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जो डिलीट नहीं होने चाहिए थे, परंतु आयोग ने डिलीट कर दिए हैं। अब उसी के खिलाफ अभ्यर्थियों द्वारा हाई कोर्ट में याचिका लगाई गई है। हमारे माननीय उच्च न्यायालय ने पाँच अप्रैल तक का समय दिया था सुनवाई के लिए। ओके, हमारे माननीय उच्च न्यायालय ने पाँच अप्रैल 2018 का समय दिया था सुनवाई के लिए, मतलब आज का समय था। अब कोर्ट ने ये जो सुनवाई थी इसे डिले कर दिया है। अब जो इसका आदेश है, इसकी जो उसने जो आदेश दे दिया है वो हमें कल पता चलेगा, मतलब 6 अप्रैल को। 6 अप्रैल को सुबह लगभग 11 से 12 बजे तक हमें पता चल जाएगा कि उच्च न्यायालय ने आयोग के लिए क्या आदेश जारी किया है। मैं आशा करती हूँ कि जो भी आदेश जारी करेगा हमारा उच्च न्यायालय वो अभ्यर्थियों के फेवर में होगा, क्योंकि नो डाउट एमपीपीएससी ने गलत किया है छात्रों के साथ, बहुत से छात्रों के साथ खिलवाड़ हुआ है, बहुत से पढ़ने वालों के छात्रों के साथ खिलवाड़ हुआ है। इसलिए जिन भी अभ्यर्थियों के नंबर कम आ रहे हैं या फिर उन्हें ऐसा लग रहा है कि उनका सिलेक्शन इस बार रुक सकता है प्रारंभिक परीक्षा में, तो वे बिल्कुल भी हताश ना हो और अपने आप को बिल्कुल भी ना कोसें कि इसमें उनकी कोई गलती है। उन्होंने मेहनत की थी, अब कुछ नहीं कहा जा सकता, अब क्या होगा, अब किसी को कुछ भी पता नहीं। और अगर कोर्ट अगर ये आदेश देता है, देखिए री एग्ज़ाम होने की तो कोई संभावना नहीं है, कोई भी संभावना नहीं, क्योंकि आयोग ने भी साफ-साफ कह दिया है कि री एग्ज़ाम नहीं हो पाएगा। तो अगर कोर्ट यह आदेश देता है कि वह दोबारा आंसर की जारी करे, आयोग दोबारा आंसर जी आंसर की जारी करे, तो अगर आंसर की पुनः जारी होती है तो रिज़ल्ट आने में लगभग एक से डेढ़ हफ्तों का समय लग सकता है। ठीक है, रिज़ल्ट अभी बन के तैयार है, लेकिन अगर रिवाइज्ड आंसर की जारी होती है, फिर से आंसर की बनती है, तो फिर से नए सिरे से रिज़ल्ट बनेगा और रिज़ल्ट में एक से डेढ़ हफ्तों का टाइम लग सकता है। और ऐसी संभावना व्यक्त की जा रही है कि उन्हीं उसी समय के बीच लगभग साढ़े पाँच सौ पोस्टें बढ़ सकती हैं। और अभी कहा नहीं जा सकता, यदि अन्य विभागों से भी पोस्टें अप्रूव हो गई होंगी तो इस 2018 वाले पीएससी में मतलब ये जो हमने अभी एग्ज़ाम दिया है आप सबने, उसमें जुड़ सकती है। और अगर साढ़े पाँच सौ पोस्टें जुड़ जाती हैं तो लगभग आठ सौ के करीब पोस्टें हो जाएँगी। तो जिन भी अभ्यर्थियों की 62, 63 भी मार्क्स आ रहे हैं तो वे बेहिचक ये अपनी मेंस की तैयारी स्टार्ट कर सकते हैं। क्योंकि अगर मान लीजिए आपका सिलेक्शन हो जाता है और आपने अभी तैयारी स्टार्ट नहीं की है तो ये आपके लिए अच्छा संकेत नहीं होगा। और अगर आपका नहीं भी होता है और आपने तैयारी स्टार्ट कर ली है तो वो आपका नेक्स्ट ईयर के लिए बहुत काम आएगा। इसीलिए आप अपना समय बिल्कुल भी व्यर्थ ना करें और इन सब चीज़ों के बीच ना पड़े कि आयोग क्या आंसर की दोबारा जारी हो रही है या नहीं, आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं। आप बेहिचक तैयारी स्टार्ट कर दें। हो भी सकता है अगर पोस्टें अच्छी खासी बढ़ गई तो आपका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट श्योर है, ठीक है? तो आप अपनी प्रिपरेशन जारी रखें और हम, मेरी शुभकामनाएँ आप सभी के साथ हैं। अब कल देखते हैं छः अप्रैल को आखिर हमारे माननीय उच्च न्यायालय का आदेश क्या आता है, ओके? तो पढ़ते रहिए। Best of luck, thank you very much.